महारानी पद्मावती, जिन्हें रानी पद्मिनी के नाम से भी जाना जाता है, मेवाड़ के राजा रावल रतन सिंह की पत्नी थी। उनकी सुंदरता और वीरता की कहानियाँ पूरे भारत में प्रसिद्ध हैं। 1303 में दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने उनकी सुंदरता के बारे में सुनकर चित्तौड़ पर आक्रमण किया। खिलजी ने पद्मावती को पाने के लिए चित्तौड़ किले को घेर लिया। महारानी पद्मावती ने अपने पति और किले के सम्मान की रक्षा के लिए खिलजी का सामना करने का साहस दिखाया। जब रतन सिंह युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए और खिलजी किले में प्रवेश करने में सफल हुआ, तब महारानी पद्मावती ने सोलह हजार अन्य महिलाओं के साथ जौहर।